असलाम अलेकूम मैं बिल्किस मंसूर आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ इमली और अमचूर की खट्टी मिठी चटनी यह देखे अमचूर की और इमली की जो हम यह चटनी बनाने जा रहे हैं मैंने यह 100 ग्राम इमली ले लिए जिसको मैंने गरम पानी में भीगा के रखा वा था कम जब आपके लिए यह 15 मिंट से भीगा के रखी हुई है इमली को और देखे कितनी अच्छी दरह से मैंने इसको अच्छी से मैस्क कर लिया है और यह 100 ग्राम ले लिया है मैंने अमचूर लिया है इस चटनी में क्योंकि हम चूर अच्छी वाइड कलर का ही अमचू अच्छी ले लिया है और एक बड़ा चमच ले लिया है जीरे का और इनको हम करेंगे रोष्ट और यह 200 ग्राम ले लिया है मैंने चीनी तो यह दिखे इस अमचूर को अच्छे तरह से धो के हम कूकर में डाल देते हैं और इसे में हम कम सकम 2 सीटीं लगा लेंगे ताकि हमारा अमचूर अच्छे से गल जाए दोलें ज़ी जबना रखें झाल गुक चकर देखें आंकि यह तो पर में दो . यजिग को छान लेते हैं देखिए बिलकुल इस तरह से इसको छान ले आप इसको अच्छzej से पेले हाद से मैस कर ले उसके बाद इसको छानें देखिए बिलकुल इस तरह से मैं आपको बता दूं कि चटनी में हमारे महनत बहुत ज्ञादा लगती tack engineering जाए निए टेश्टी लगती है। देखे। यह हमने सारी जेली चान लिए। निकाल लिया है। यह बचे हें हमारे बीज। औब आपकार्णप मसालों को कर लेते हैं। हम थोड़े से डार्क रोस्ट करने हैं। हें हमारे मसाले रोश्ट हो चुके हैं इनको ठ्धड़ने के लिए रख लेते हैं फिर हम दिखाथे हैं आपको इसको कूट के क्योंकि हमें मौट भोंटे ही कूटने हैं देखिंवे हमारा अमचूर भी बिल्कुल गल के तयार हो चुका है यह देखिए बिल्कुल एकदम हमारा आमचूर पिछने के लिए तयार है और यह ले लिया है हमने मसाले जिनको हमने कूट लिया है जो हमने यह भी रोश्ट किये थे वह हमने कूट लिया है यह हमारा आमचूर भी ठंडा हो चुका है इसको हम थोड़ा सा पीस लेते हैं मिक्स हमारी यह चीनि खूल जाएगी अच्छे से ए तो यह देखे इसको मुशनता लेकिन इसको फिर भी हमें चानना ही है यह देखिए इस तरह से बिल्कुल इसको चाना है इसमें मेहनत बहुत ज्यादा करनी पड़ती है लेकिन जितनी इसमें मेहनत है उतनी हमारी यह चटनी टेस्टी है देखिए बिल्कुल इसी तरह से हमें इसको चानना है अब रमजान आ रहे हैं तो इसलिए हम इस चटनी को रमजान तक भी रख सकते हैं यह हमारी बहुती बढ़िया चटनी बनती है चाया हमें हम इसको एक साल के लिए श्टोर करके रख सकते हैं यह हमारी चटनी खराब नही जो है यह हमारे एमचूर जो है तो यह चन्नी पे बहुत ज्यादा लग जाता है तो इसको किसी चम्मत की मदद से हम इसको छुड़ा सकते हैं यहां से यह देखिये पीसे हुए हम चूर को चन्नी में चानना है बहुत ही इमली में दिखे ए रम चूर को हमने एक साथ मिला लिया है इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे जिन्ली भी हमारी घुल गई है यह दिखे आप इसको चमच की मदद से मिला सकते हैं या आप मिक्सी में भी थोड़ा सा ग्रेंड कर सकते हैं यह दिखिए इसमें जो अमचूर में जो थोड़ा जाली जाली सी होती है अब सिर्फ वो बचा है नहीं तो अमचूर हमने सारा निकाल लिया है इसमें से इस वक्त आप थोड़ी सी मिक्सी की मदद ले सकते हैं इसको अच्छी तरह से मिलाने के लिए यह देखिए बिल्कुल इस तरह से मिला लें इसको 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 मिला के तयार कर लिया है यह देखिए हमारा यह थोड़ा ठीक भी हो गया है अब हम इसमें डाल देते हैं मसाले यह देखिए जो हमने यह मसाले कोट के रखे हुए थे अब हम इसको डाल देते हैं हम इसमें पूरा मसाला नहीं डालेंगे थोड़ा से बचा लेंगे जो लोग थोड़ी तीखी चेटनी खाते हैं तो वो इसको पूरा डाल दें और हम जड़ा थोड़ा मसाला कम खाते हैं तो इसलिए हमने इसको बचा लिया है अब देखे इसमें और मसाले डाल देती हूं मैं यह देखे यहाप टीश्पून है वाइट नमक वंटीश्पून काला नमक काले नमक की जो खुझभू है इस चेटनी में बहुत श्रॉंग होती है यह देखे यह हाप टीश्पून है लाल मिर्च पोडर तो इसलिए इसमें काले नमक बहुत जरूरी होता है और काले नमक का ही जो इसमें टेस्ट होता है वो बहुत ही अच्छा होता है देखिए इसमें मसाले डालने के बाद ही कितनी अच्छी खुझभू आने लगी है अभी जबके हमने इसको पकाया भी नहीं है सिर्फ मसाले ह जो कालनमक जेसे प्लाइन है कि इसमें जो काला नमक भो बिल्कुल मेन है यह दो मसाले अच्छे से मिला लिए हैं अब हम इसको पकने के लिए रख देते हैं ठोड़ी देर के लिए यह देखे हमने यह बिल्कुल अच्छे से मिला लिया आप इस वक्त इसमें नमक भी चैक कर सकते हैं और चीनी भी चैक कर सकते हैं यह देखे हमारी चटनी पकनी शुरू हो गया हलकी हलकी यह देखे इसको अच्छी तरह से चला लें साइडों से भी इसको छुटा लें ताकि हमारी चट्नी चिपक न जाए अगर हम इसको नो निश्टीक में बनाते हैं तो यह हमारी चट्नी बिल्कुल नहीं चिपकती कि इसको कर दिया है कवर क्योंकि इसमें यह पकते वे बहुत उचलती है चट्नी तो देखिए आप देख सकते हैं हमारी चट्नी अच्छे से पकने लगी है अगर हम कर देंगे इसका लो फ्लेम लो फ्लेम के बाद हमें इसे कम सकम 6-7 मिंट के लिए पकाना है देखिए उसमें बहुत अच्छी आ रही है मैं आप बता दूँ आप देखिए आप देख सकते हैं हमारी चट्नी बहुत अच्छी से पक रही है देखिए आपको लग रहा होगा कि हमारी चट्नी कितनी अच्छी तरह से पकने लगी है अभी हमारी चट्नी बिल्कुल पक के तयार हो गई है अब अब कर दिया हमने बंद अब इसको छोड़ देता है ठंडी होने के लिए तो यह तो धो अप्षी गरम है हमारी चटनी फोड़ी हो जाएगी क्योंकि पतल यह अच्छी नहीं लगती थोड़ी थीकिये लगती है यह देख सकते हैं आप अभी यह थोड़ी गरम है तो आप प्लीस उसे सब्सक्राइब कर लीजिए मेरी वीडियो कर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करना फिर मिलते हैं अगली वीडियो में आप अपना और अपने परिवार का खयाल रखना अल्ला आपिस